गुरुवार श्री राजा राम महाराज के पावन सानिध्य में चल रही सात दिवसीय भागवत कथा के तीसरे दिन कथावाचक कृपाराम महाराज ने कथा का वाचन करते हुए बताया कि मनुष्य जैसा कर्म करेगा वैसा फल अवश्य मिलेगा। हर मानव को कर्म कर फल भोगना ही पड़ेगा, इसलिए मानव मात्र को हमेशा अच्छे कर्म कर मनुष्य जीवन का उद्धार करना चाहिए। परमात्मा को भजने वाला परमात्मा हो जाता है। संतों की महिमा का गुणगान करते हुए बताया कि संत तपस्या के बल से महकता है। संतों का लगाव भगवान से होता है और जो हरि को भजता है वो हरि का हो जाता है। भगवान कथा का वाचन करते हुए कृष्ण व दुर्योधन के बीच युद्ध का वर्णन किया। संत कृपाराम जी ने विदुरानी द्वारा कृष्ण को केले के छिलके खिलाने वाले प्रसंग को सुनते हुए कहा कि भगवान छप्पन भोग से भूखे नहीं है, अगर प्रेम से एक पुष्प भी अर्पण कर दे तो वो भी उसे स्वीकार है। भगवान दुष्टों का उद्धार करने व भक्तों को आनंद देने इस धरती पर आते हैं। अगर भगवान पैसे लेते देखते तो भगवान राम कभी भी आदिवासियों व सबरी के वहां कभी नहीं जाते और कृष्ण भी कभी भी सुदामा को अपना परम मित्र नहीं बनाते। अगर पैसे ऐश्वर्य को दिखाते, क्योंकि ये सब इन भक्तों के पास नहीं था और जो भी था वो सच्चा प्रेम था, जिससे भगवान खुद इनके वहां पधार गए और कहा अगर जीवन में समस्या आ जाए तो भगवान से ये मत कहो कि समस्या बहुत है, बल्कि ये कहो कि समस्या तो बहुत है लेकिन तेरी कृपा भी बहुत है। आज इस भागदौड़ की जिंदगी में जो व्यक्ति चार घंटे एक जगह बैठकर ध्यान से कथा सुनाता है, समझो उस पर भगवान की बड़ी कृपा है। और कहा कि जीवन में कर्म की बड़ी महानता है, कर्म करने में सावधान रहो, अगर कर्म अच्छे नहीं करेंगे तो आगे जाकर दुख भोगना पड़ेगा। जो अच्छे कर्म करेगा वो जीवन में सुख पाएगा। वह कथा में बाल संत ने अपनी सुंदर वाणी से प्रवचन व भजनों की प्रस्तुति दी।